नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्सप्रस में और मैं आपके साथ विदिशा शांडिल्या कृशी कानूनों के खिलाफ किसान अड़े हुए दिखाई दे रहे हैं आज शुक्रवार को किसानों का आंदोलन नौवे दिन में प्रवेश कर गया है आंदोलन के चलते दिल्ली बॉर्डर पर नो पॉइंट पर ट्रैफिक बंद कर दिया क्या है किसान कानून वापिस करने की मांग पर अड़े हुए हैं किसानों का कहना है कि कानून वापिस लेने के लिए संसद का विशेश सत्र बुलाया जाए आपको बता दें कि केंदर और किसानों के बीच पांच में राउंड की बातचीत पांच दिसंबर यानि कल होनी है किसानों का कहना है कि केंदर कानूनों में कुछ सुधार पर राजी है पर हम नहीं हमने उन्हें बता दिया है कि पूरे कानूनों में ही खामी है हम कल पांस दिसंबर को होने वाली मीटिंग से पहले आज आपस में बाच्चीत करेंगे और अपनी रंड नीती तयार करेंगे यहां आपको ये भी बताते चलें कि केंडर और किसानों के बीच चोथे दोर की बाच्चीत करीब साथ गंटे चली किसानों का रवईया ऐसा था कि बाच्चीत के दोरान लंच ब्रेक हुआ तो उन्होंने अपने साथ लाया खाना ही खाया किसानों ने कहा कि सरकार का चाय या खाना मन्जूर नहीं एक दिसंबर की मीटिंग में भी किसानों को सरकार की तरफ से चाय ओफर की गई तो उन्होंने कह दिया था कि चाय नहीं मांगे पूरी कीजिए किसानों ने तो यहां तक भी कह दिया कि आप धरना स्थल पर आईए आपको जले भी खिलाएंगे समाचार एक्सप्रस की रिपोर्ट कि अच्रस की रिपोर्ट व्के डाईएंगे कि एा, कि में रिए आपको जले खेंसे लिए ढ़ी धिया जले पम्हास अच्रस की चाय है एसे ही लेटेश को बहें पाने के लिए बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद।